आइए आज हम लोग उदाहरण नंबर छः दशमलव आठ देखेंगे। कह रहा है कार दुर्घटना को दिखाने के लिए मोटर कार निर्माता, जिसको अनुकार भी कहते हैं, विभिन्न स्प्रिंग नियतांकों के स्प्रिंगों का फ्रेम चढ़ाकर चलती हुई कारों के संघट्ट यानी टक्कर का अध्ययन करते हैं। मान लीजिए किसी प्रतीकात्मक अनुरूपण में कोई 1000 किलोग्राम द्रव्यमान की कार एक चिकनी सतह पर 18 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलते हुए क्षैतिज फ्रेम फ्रेम पर चढ़ाए गए स्प्रिंग से संघट्ट करती है, जिसका स्प्रिंग नियतांक छः दशमलव दो पाँच गुणे दस घाते तीन न्यूटन पर मीटर है। तो स्प्रिंग का अधिकतम संपीड़न क्या होगा, यानी अधिकतम कितना कंप्रेस होगी, सिकुड़ेगी। तो फिर से देखते हैं, कह रहा है कि कार दुर्घटना को दिखाने के लिए जो मोटर कार निर्माता होते हैं, जो गाड़ी बनाते हैं, वो विभिन्न प्रकार की स्प्रिंग कांस्टेंट के स्प्रिंगों का फ्रेम चढ़ा करके चलती हुई कार जो होती है उनके टक्कर करवाई जाती है और टक्कर कर, करा के उन स्प्रिंगों का वो स्प्रिंगों कारों के टक्कर का अध्ययन करते हैं। अब कह रहा है कि मान लीजिए किसी प्रतीकात्मक अनुरूपण में कोई 1000 किलोग्राम द्रव्यमान की कार एक चिकनी सड़क पर 18 किलोमीटर पर आवर की चाल से चलते हुए क्षैतिज फ्रेम पर चढ़ाए गए स्प्रिंग से संघट्ट करती है। अब कह रहा है कि इसको प्रयोग करते समय मान लीजिए 1000 किलोग्राम द्रव्यमान है किसी गाड़ी का, कोई कार है, और उसको 18 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलाया जा रहा है और चला करके किसी स्प्रिंग से उसको टकराते हैं। मान लीजिए आगे स्प्रिंग रखी है और उससे टकराते हैं, उस स्प्रिंग का स्प्रिंग कांस्टेंट छः दशमलव दो पाँच गुणे दस घाते तीन न्यूटन पर मीटर है। तो कह रहा है कि स्प्रिंग अधिकतम कितना सिकुड़ेगी। तो फिर से क्वेश्चन समझिए, थोड़ा समझना कठिन है। ये कह रहे हैं कि गाड़ी में जब टक्कर होती है तो कम से कम गाड़ी टूटे और उसमें बैठे आदमी को कम से कम टक्कर चोट लगे, तो इसके लिए क्या होता है कि उसमें जो स्प्रिंगें लगाई जाती हैं उनका पहले परीक्षण किया जाता है। तो जो गाड़ी बनाने वाले हैं वो स्प्रिंग कितना सिकुड़ेगी इसका परीक्षण करते हैं। तो ये कह रहा है कि एक आगे स्प्रिंग रखी हुई है किसी, मान लीजिए दीवार है उससे टच करा के रखी गई है। अब कोई एक गाड़ी है दूर खड़ी है कार, उसका द्रव्यमान 1000 किलोग्राम है और 18 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से उस स्प्रिंग में टकरा दी जा रही है और उस स्प्रिंग का नियतांक, स्प्रिंग नियतांक छः दशमलव पच्चीस गुणे दस घाते तीन न्यूटन पर मीटर है। तो कह रहा है स्प्रिंग अधिकतम कितना सिकुड़ेगी जो बाहर रखी है।
तो इस क्वेश्चन को देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले जो है हमको क्वेश्चन में स्प्रिंग का नियतांक दे रहा है, कितना संपीड़न होगा ये हमको निकालना है। यानी जो यक्स हम इसमें निकालते थे स्प्रिंग में, यहाँ पर देखिए ये चीज़, अब इधर से गाड़ी टकराई, मान लीजिए कोई स्प्रिंग है यहाँ पर रखी है और ये कार हो और ये अलग हो और स्प्रिंग इस तरह रखी हो, तो इसी से स्प्रिंग से ये टकराएगी यहाँ से आकर के। इसका वजन मान लीजिए एक हज़ार किलोग्राम है और 18 किलोमीटर प्रति घंटे से टकरा रही है, तो टक्कर के बाद कितना स्प्रिंग सिकुड़ेगी, स्प्रिंग का कांस्टेंट दे दिया, स्प्रिंग कांस्टेंट, तो ये हमको बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन में मोटी मोटी बातें समझना है कि कार जो गतिमान अवस्था में आएगी, स्प्रिंग से टकराएगी, तो उसकी जो गतिज ऊर्जा है कार की, वही स्प्रिंग में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होगी सिकुड़ने में। तो यही अगर सिद्धांत आप सही से लागू करेंगे तो आंसर निकल आएगा। तो देखिए कार की गतिज ऊर्जा अधिकतम संपीड़न पर संपूर्ण रूप से स्प्रिंग की स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो गतिमान कार की गतिज ऊर्जा कितनी होगी, के बराबर हाफ एम वी स्क्वायर। तो हाफ एम द्रव्यमान एक हज़ार किलोग्राम है तो दस की घाते तीन लिख दिया, और वेग उसका पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है तो पाँच का स्क्वायर हो गया, तो ये आ गया के बराबर एक दशमलव दो पाँच गुणे दस घाते चार जूल। ये ये देखिए अठारह किलोमीटर प्रति घंटा है तो इसको मीटर प्रति सेकंड में बदला है तो पाँच बटे अठारह का गुणा करना पड़ेगा तो ये पाँच आएगा। ध्यान दीजिए, इसको कंफ्यूज नहीं होना है। ये 18 किलोमीटर प्रति घंटा है स्पीड कार की। अब इसको मीटर प्रति सेकंड में बदलेंगे तो पाँच बटे अठारह का गुणा करना पड़ेगा तो अठारह अठारह कट जाएगा तो ये पाँच मीटर पर सेकंड आएगी। तो ये आ गया के बराबर one point two five into ten to power four joule. ये हमारी ऊर्जा आ गई, गतिज ऊर्जा कार की, यही स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होगी। तो कार की गतिज ऊर्जा बराबर स्प्रिंग की स्थितिज ऊर्जा। तो जहां कार की चाल 18 किलोमीटर प्रति घंटा को इसके एसआई मान 5 मीटर प्रति सेकंड में परिवर्तित कर दिया गया है। यहाँ यह ध्यान रखने योग्य बात है कि 36 किलोमीटर प्रति घंटा बराबर 10 मीटर प्रति सेकंड होता है, तो 18 के लिए 5 आ गया। अब देखिए यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण नियम के अनुसार, यानी मैकेनिकल एनर्जी के कंजर्वेशन लॉ के हिसाब से देखा जाए तो मैकेनिकल एनर्जी यानी potential energy plus kinetic energy, यानी गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा बराबर यांत्रिक ऊर्जा।
तो गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग हमेशा बराबर रहेगा यांत्रिक ऊर्जा के। तब ज़ाहिर सी बात है कि जो गतिज ऊर्जा है स्प्रिंग कार की, यही स्प्रिंग में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होगी। तो जो कार के लिए गतिज ऊर्जा है, यही स्प्रिंग के लिए स्थितिज ऊर्जा है। तो देखिए यहाँ पर यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण के अनुसार अधिकतम संपीड़न एक्सएम पर स्प्रिंग की स्थितिज ऊर्जा वी, देखिए वी स्थितिज ऊर्जा को वी लिखता है इसलिए पीछे लिखा था। गतिज ऊर्जा गतिशील कार की गतिज ऊर्जा के के बराबर होगी। तो यही जो स्प्रिंग में स्थितिज ऊर्जा होगी ये गतिशील कार की गतिज ऊर्जा के बराबर होगी, क्योंकि कार की जो गतिज ऊर्जा है वही स्थितिज ऊर्जा के रूप में स्प्रिंग में संचित होगी। तो अब स्थितिज ऊर्जा के लिए ये गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा के बराबर होगी। तो V बराबर हाफ के एक्स एम स्क्वायर, तो ये बराबर हो जाएगी कार की गतिज ऊर्जा के, क्योंकि यही गतिज ऊर्जा इसमें स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होगी। तो ये हो गई one point two five into ten power four joule. अब हल करने पर हमें क्या प्राप्त होगा, देखिए V की जगह ये रखेंगे क्योंकि यही गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा में बदल गई। स्प्रिंग का स्प्रिंग नियतांक दिया है तो एक्स एम निकल आएगा, तो सॉल्व करने पे आ गया दो दशमलव जीरो जीरो मीटर। ये एक्स के जो है स्प्रिंग का है स्प्रिंग कांस्टेंट क्वेश्चन में दिया है, उसको रख सकते हैं आप। तो ये एक्स एम आ जाएगा दो मीटर, यानी दो मीटर स्प्रिंग उस कार के टकराने से दो मीटर सिकुड़ जाएगी। अब यहाँ देखिए कह रहा है कि ध्यान दें कि यहाँ पर स्थिति को हमने आदर्श रूप से प्रस्तुत किया है, यानी आइडियल माना है कि पूरी कार का जो गतिज ऊर्जा है वो स्थितिज ऊर्जा में स्प्रिंग में संचित हो जाएगा, स्प्रिंग में स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाएगा। ये आदर्श कंडीशन है। वैसे कुछ ऊर्जा ऊष्मा के रूप में या घर्षण के रूप में चली जाती है, तो जितना गतिज ऊर्जा होगी उतनी स्थितिज ऊर्जा नहीं होगी, लेकिन जब आइडियल यानी आदर्श कंडीशन मान लेते हैं तो हम ये मानते हैं कि ऊर्जा का लॉस नहीं हुआ है। यहाँ स्प्रिंग को द्रव्यमान रहित माना है और सड़क का घर्षण नगण्य लिया। देखिए बता दिया कि यहाँ स्प्रिंग को बिना मास वाली माना गया है और सड़क को बिना फ्रिक्शन यानी घर्षण वाली माना गया है, तब ये कंडीशन आई है। हम संरक्षी बलों पर कुछ टिप्पणी करते हुए इस अनुभाग का समापन करते हैं। अब जो कंजर्वेटिव फोर्स हैं, कह रहा है उनके बारे में कुछ हम यहाँ पर टिप्पणी करेंगे। अब देखते हैं।
टिप्पणी मीन्स कमेंट्स करेंगे। उपरोक्त विवेचना में समय के विषय में कोई सूचना नहीं है। इस उदाहरण में हम संपीड़न का परिकलन यानी कैलकुलेशन कर सकते हैं, यानी स्प्रिंग कितना सिकुड़ी है, लेकिन उस समय अंतराल का परिकलन नहीं कर सकते जिसमें यह संपीड़न हुआ है। अतः कालिक सूचना प्राप्त करने के लिए इस निकाय के लिए न्यूटन के द्वितीय नियम की हल की आवश्यकता है। तो फिर यहाँ पर न्यूटन का द्वितीय नियम लगेगा अगर हम समय निकालना चाहते हैं, क्योंकि अभी जो हमने किया है उसमें फार्मूले में कहीं भी समय नहीं है। सभी बल संरक्षी बल हैं। उदाहरणार्थ घर्षण एक असंरक्षी बल है। इस स्थिति में ऊर्जा संरक्षण नियम में किंचित परिवर्तन करना पड़ेगा। इसे उदाहरण छह दशमलव नौ में स्पष्ट किया गया है। तो यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि सारे बल कंजर्वेटिव नहीं है, जैसे कि फ्रिक्शन नॉन कंजर्वेटिव यानी असंरक्षी बल है। तो अब आगे एक क्वेश्चन दे रहा है तो उसमें बता रहा है कि जहाँ पर फ्रिक्शन है यानी घर्षण है तो वहाँ हम कैसे क्या करेंगे उसके बारे में आगे पढ़ेंगे। आगे कह रहा है कि स्थितिज ऊर्जा का शून्य स्वेच्छा से लिया गया है। मतलब जो स्थितिज ऊर्जा को हम मान रहे हैं कि यहाँ पर शून्य है उसको हम स्वेच्छा से लिए हैं, जिसे सुविधा अनुसार निश्चित कर लिया जाता है। स्प्रिंग बल के लिए x बराबर जीरो पर हम v बराबर जीरो लेते हैं। तो अगर स्प्रिंग बल की बात करें तो स्प्रिंग बल के लिए x बराबर जीरो जहाँ पर होता है तो वहाँ पर हम स्थितिज ऊर्जा का मान जीरो लेते हैं। अब देखिए पोटेंशियल को V लिखा जाता है और पोटेंशियल एनर्जी ही स्थितिज ऊर्जा है, इसलिए उसको भी V लिखा जा रहा है। तो x बराबर जीरो पर V बराबर जीरो लिया जाता है। आप देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है नियत गुरुत्वाकर्षण बल mg के लिए हमने पृथ्वी की सतह पर V बराबर जीरो लिया था। हम अपनी सुविधा के अनुसार ले रहे हैं कि अगर कोई गुरुत्वाकर्षण बल mg, गुरुत्वाकर्षण के बाद वजह से बाहर mg नीचे है तो हमने पृथ्वी की सतह पर भी जीरो लिया था और जितना ऊंचाई होगी अधिकतम ऊंचाई पर गतिज ऊर्जा होगी ही नहीं, केवल स्थितिज ऊर्जा होगी, यानी स्थितिज ऊर्जा मैक्सिमम होगी क्योंकि पृथ्वी सतह पर जीरो लिया है। अगले अध्याय में हम देखेंगे कि गुरुत्वाकर्षण के सर्वात्रिक नियमानुसार बल के लिए गुरुत्वाकर्षण स्रोत से अनंत दूरी पर शून्य सर्वोत्तम रूप से परिभाषित होती है। तो ये कह रहा है कि जब हम गुरुत्वाकर्षण के जो यूनिवर्सल लॉ हैं या फोर्स हैं उनकी बात करेंगे तो हम अनंत दूरी यानी इनफाइनाइट पर हम पोटेंशियल एनर्जी यानी स्थितिज ऊर्जा को शून्य मानते हैं। मतलब अपने देखे हिसाब से हम सेट कर रहे हैं, तथापि किसी विवेचना में स्थिरज ऊर्जा के लिए एक बार शून्य की स्थिति निश्चित करने के पश्चात शुरू से अंत तक विवेचना में उसी नियम का पालन करना चाहिए। तो कहने का मतलब यह है कि हम जहाँ पर एक बार शून्य मानेंगे पूरे क्वेश्चन में उसी प्रकार से क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे, वहीं पर शून्य मान के, तभी हमारा आंसर सही आएगा। तो देखिए यहाँ पर बता रहा है कि स्प्रिंग है जितना खींची हुई है अपने स्वेच्छा से जितनी उसकी लंबाई है, तो वहाँ पर हम x बराबर जीरो मानते हैं। जब हम किसी पिंड को पृथ्वी से ऊपर ऊंचाई पर फेंकते हैं तो पृथ्वी की सतह पर स्थिर ऊर्जा जीरो मानते हैं। यहाँ पर देखिए माध्य बिंदु x बराबर जीरो माना जाता है, ऊपर को पिंड फेंकते हैं तो पृथ्वी की सतह पर स्थिर ऊर्जा यानी पोटेंशियल एनर्जी जीरो मानते हैं। और जब हम ब्रह्मांड में ज़्यादा दूरी तक की वस्तुओं का पृथ्वी के सापेक्ष अध्ययन करते हैं तो हम अनंत पे स्थिर ऊर्जा जीरो मानते हैं। तो अपनी सुविधा के अनुसार, लेकिन ये बता रहा है कि अगर हम एक बार अनंत पे जीरो मान लेंगे तो पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करते समय अनंत पे ही जीरो माना जाएगा स्थिर ऊर्जा, बीच में डिस्टर्ब नहीं करेंगे। अगर नया क्वेश्चन कर रहे हैं तो वहां आप फिर कहीं मान सकते हैं, तो इस बात को ध्यान देना। अब देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। तो अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि सिक्स पॉइंट उदाहरण 6.8 में घर्षण गुणांक म्यू का मान 0.5 लेकर कमानी के अधिकतम संपीड़न का परिकलन कीजिए। तो यहाँ पर देखिए जो पहले हमने क्वेश्चन किया उसमें कहीं भी फ्रिक्शन की बात नहीं हो रही थी। अब ये कह रहा है कि अब फ्रिक्शन को मान लीजिए और फिर बताइए कि जो स्प्रिंग है अब वो कितना सिकुड़ेगी, यानी संपीड़ित होगी या कंप्रेस होगी। तो स्प्रिंग नियतांक दे दिया है, स्प्रिंग कांस्टेंट म्यू की वैल्यू 0.5 रखना है। तो अब इसको नए सिरे से हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अब इसको देखते हैं। तो देखिए स्प्रिंग बल और घर्षण बल दोनों ही संपीड़न का विरोध करने में संयुक्त रूप से कार्य करते हैं। अब देखिए स्प्रिंग जो बल लगाएगी हमको, हम अगर उस स्प्रिंग को हाथ से अपने दाबें तो स्प्रिंग उसके विरोध में बल लगाती है, दबने का विरोध करती है, यानी हमारे हाथ पर बल लगेगा। तो जाहिर सी बात है कि हम जिधर बल लगा रहे हैं स्प्रिंग उस दबने का विरोध कर रही है। इसी प्रकार से घर्षण जो होता है, फ्रिक्शनल फोर्स, कोई कार चल रही है तो उसके चलने का विरोध करता है, यानी जिधर कार को चलाने के लिए फोर्स लग रहा है उसके विपरीत दिशा में फ्रिक्शनल फोर्स या घर्षण बल लगता है। तो इसीलिए कह रहा है कि स्प्रिंग बल और घर्षण बल दोनों ही संपीड़न का विरोध करने में संयुक्त रूप से कार्य करते हैं। तब यहाँ पर देखिए अगर ये इधर को कार चल रही है, इसको समझिए, अगर एक कार इधर को चलेगी, जब इधर को चलेगी तभी जो है ये स्प्रिंग सिकुड़ेगी। अब जैसी बात है कि जब स्प्रिंग सिकुड़ेगी तो स्प्रिंग के द्वारा बल इधर को लगेगा और इस चलने का विरोध करना है इसको, इसको क्या बोलते हैं, कार ये जो या पिंड जो भी है इसके चलने का विरोध करना है। तो जैसी बात है कि ये चल रहा है, अगर इधर की स्प्रिंग दब जाए तो इसको रोकने का प्रयास करेगा, तो रोकने के लिए इस पर जो है बल इधर को लगेगा प्लस म्यू एम जी, कि ये कार इधर को जा ना पाए। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है, ये प्लस म्यू एम जी इधर को लगाया है, जैसे ये कार इधर को चल रही है तो ये पीछे को ढकेलेगी, पृथ्वी को ढकेलेगी, तो इस पर पीछे की ओर बल लगेगा। कोई कार का जो टायर है ये पीछे को जब पृथ्वी को ढकेलेगा तभी तो आगे चलेगा, तो इस पर बल आगे को पीछे को लगेगा टायर के द्वारा जो कार बल लगाएगी। अब इस कार को रोकना है तो फ्रिक्शनल फोर्स जो है वो इधर को लगेगा, एफ स्मॉल एफ इधर को लगेगा। अब इसको देखते हैं कैसे कर रहा है, फिर से समझिए। कार इधर को चल रही है तो जाहिर सी बात है कि ये जो टायर है पीछे को पृथ्वी को ढकेलेगा तभी तो आगे चलेगा, तो बल इधर को लगा रहा है कार का टायर, तो इसके विरोध में घर्षण बल इधर को लगना चाहिए, तब ये कार रुकेगी। अब इसको देखते हैं, तो यहाँ पर देखिए कह रहा है कि जैसा चित्र 6.9 में दिखाया गया है, अब इसको हम अभी समझने का प्रयास करते हैं। अब पहले तो ये समझा जाए कि ये सिकोड़ रहा है इसको कि खींच रहा है स्प्रिंग को। तो यहाँ हम यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के बजाय कार्य ऊर्जा प्रमेय का प्रयोग करते हैं। तो मैकेनिकल एनर्जी कंजर्वेशन लॉ की बजाय WORK ENERGY THEOREM का इस्तेमाल करते हैं। तो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन, तो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन बराबर अंतिम गतिज ऊर्जा माइनस प्रारंभिक गतिज ऊर्जा, क्योंकि कोई वस्तु स्थिर है तो बाद में गति उसकी बढ़ेगी, जैसा हमने पेंडुलम में आपको समझाया था। तो अंतिम माइनस प्रारंभिक जो, तो के एफ माइनस के आई हो जाएगा। अब देखिए अंतिम में क्या है कि अंत में वस्तु जैसे कार टकराई किसी स्प्रिंग से और स्प्रिंग से उड़ गई तो कार का कुछ वेग रहा होगा, अंत में वेग ज़ीरो हो जाएगा, यानी गतिज ऊर्जा ज़ीरो हो जाएगी। तो के एफ़ हमारा यहाँ पर ज़ीरो हो गया। अब minus half M V square, ये प्रारंभिक वेग हो गया। अब कुल बल द्वारा किया गया कार्य, कुल बल द्वारा किया गया कार्य W बराबर कुल बल द्वारा किया गया कार्य कितना होगा? तो कार्य बराबर होता है बल गुणे विस्थापन, W equal to F into D, या स्प्रिंग के केस में या एक्स एम लिखा गया है। अब स्प्रिंग के केस में बल बराबर क्या होता है? माइनस के एक्स, और <clears throat> ये डी भी एक्स है और ये बहुत कम है एम एम। अगर ये कम है तो यहाँ पर समाकलन विधि लागू कर देंगे तो ये माइनस के एक्स एम का स्क्वायर हो जाएगा। X M into X M होगा तो ये स्क्वायर होगा तो नीचे भी दो चला जाएगा। अगर हम इसका वो करें के आई से लेकर के के एफ तक, जैसा हमने यहाँ मतलब इनिशियल जो विस्थापन होगा x बराबर जीरो से एक्स एम तक, जो भी हो एक्स एम तक, तो ये वैल्यू निकल के आ जाएगी निगेटिव में। तो ये आ गई minus half K X M square. पीछे कोई ये फार्मूला लिखा भी है, तो ये हो जाएगा कुल बल द्वारा किया गया कार्य, तो W बराबर माइनस बराबर हो जाएगा minus half K X M square, ये हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए गलत लिखा है, इसको देखते हैं ये कैसे लिखा गया है। तो ये W कुल बल द्वारा किया गया कार्य W बराबर माइनस हाफ के एक्स एम स्क्वायर। तो यहाँ पर देखिए वस्तु का जो भार है, कार है या जो भी है, या कोई पिंड इससे टकरा रहा है, तो उसका जो भार होगा वेट, वो तो पृथ्वी की तरफ काम करेगा, तो एम जी नीचे हो गया। अब ये पिंड इससे टकराया तो ये संपीड़ित होकर के इस पिंड पर बल लगाएगा, तो इस पर बाहर की ओर बल लगेगा स्प्रिंग के द्वारा, तो वो बल एफ होगा और F equal to plus K X है बाहर की ओर। इसी प्रकार जो हमारा घर्षण बल है वो प्लस म्यू एम जी इधर बाहर की ओर है। और यहाँ से देखिए ये एक्स एक्सिस माना है, ये एक्स लिखा है, इसका मतलब ये विस्थापन वाली एक्सिस है। और यहाँ पर जो लाइन खींचा है ये साम्य अवस्था की स्थिति, किसी कार पर आरोपित बल लिखा है, तो ये साम्य अवस्था की स्थिति है यहाँ पर।
अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ बहुत गंभीरता से समझने की ज़रूरत है कि ये इधर प्लस म्यू एम जी लिखा है, तो क्यों लिखा है, तो इसको समझिए। हमने बताया कि जब ये वस्तु गतिमान होगी, गतिमान होकर के इधर को चलेगी तो पीछे पृथ्वी को बाहर इधर को ढकेलेगी जब बल एफ से, तब ये आगे बढ़ पाएगी। तो फ्रिक्शनल फोर्स इधर को लगेगा, इसके चलने का विरोध करेगा। लेकिन जब ये गतिमान है तब, लेकिन जब स्प्रिंग से ये टकरा जाएगी, ध्यान दीजिएगा, जब स्प्रिंग से टकराएगी तो स्प्रिंग इस पर प्रतिक्रिया बल लगाएगी, तो इसके गति का विरोध होगा, यानी अब ये रुकने लगेगी। जब ये रुकने लगेगी तो जाहिर सी बात है रोकने के लिए अब बल इधर को लगेगा। रोकने के लिए जब ये रुकेगी तो चलाने के लिए पीछे को ढकेलना पड़ रहा था, तो रोकने वाला बल इधर को लग रहा था। लेकिन जब ये रुकने लगेगी तब रोकने वाला बल इधर को लगेगा, तो इसके विरोध में घर्षण बल रोकने के लिए इधर को लगेगा, तो यही घर्षण बल म्यू एम जी होगा। अब देखिए, अगर हम इधर को पॉजिटिव दिशा लें और इधर को निगेटिव दिशा लें, क्योंकि एक्स अक्ष है, एक्स अक्ष में अगर यहाँ पर हम कोई चीज़ जीरो माने, जैसे मीन पोजीशन है, तो यहाँ से इधर सब धनात्मक होगा और इधर सब ऋणात्मक होगा। तो देखिए स्प्रिंग इस पर बल लगा रही है प्लस के एक्स, ये भी बल इधर को है तो ये भी पॉजिटिव है। और ये जो फ्रिक्शनल फोर्स जब ये रुकेगी, ध्यान दीजिए, जब रुकेगी तो फ्रिक्शनल फोर्स इधर लगेगा, क्योंकि इधर की दिशा पॉजिटिव लिया है तो इसे भी पॉजिटिव लिया गया फ्रिक्शनल फोर्स स्मॉल एफ को, और स्मॉल एफ होता है म्यू एम जी। ये फार्मूला होता है, पीछे चैप्टर में हम लोग पढ़ चुके हैं। अब ये दोनों बल इधर को लग रहे हैं, ये बल भी स्प्रिंग वाला और घर्षण वाला भी, दोनों इधर को लग रहे हैं। तो अब दोनों की वजह से जो हमारा ये किया गया कार्य होगा, तो कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन होता है। तो ये देखिए बल म्यू एम जी है और विस्थापन एक्स एम का गुणा किया, बल गुणे विस्थापन, और यहाँ तो हमने निकाल के आपको बताया ही है। तो ये देखिए कुल बल द्वारा किया गया कार्य, कुल बल द्वारा किया गया कार्य, तो कौन कौन से बल हैं, प्लस एक्स एम और प्लस म्यू एम जी, ये दो ही बल हैं। तो इनके द्वारा हमको किया गया कार्य निकालना है। तो अब इसके बारे में हमें विचार करना है।
अब देखिए, कह रहा है कुल बल द्वारा किया गया कार्य, तो यहाँ पर ध्यान देना है कि देखिए एम जी इसका नीचे को काम कर रहा है तो नॉर्मल रिएक्शन ऊपर को है, तो एम जी इसको बैलेंस कर रहा है। तो कुल बल द्वारा किए गए कार्य की बात करेंगे तो दोनों बल, स्प्रिंग का बल ये प्लस के एक्स इधर को है और फ्रिक्शन यानी घर्षण बल इधर को है, और जब ये पिंड इससे टकराएगा तो संपीड़न होगा, तो बल इधर को लग रहा है लेकिन विस्थापन इधर को होगा। तो जाहिर सी बात है कि विस्थापन इधर हमको पॉजिटिव लेना है, इधर निगेटिव। तो यक्स की वैल्यू जब निगेटिव रहेगी तो ये W equal to minus half K X M square minus mu M G X M हो जाएगा, यहाँ पर माइनस आ जाएगा। ध्यान दीजिए माइनस क्यों है, क्योंकि जब संपीड़न होगा तो घर्षण बल तो काम इधर को कर रहा है लेकिन विस्थापन इधर को हो रहा है, तो बल इधर लग रहा है, विस्थापन इधर, तो दोनों एक को प्लस लेंगे तो दूसरे को माइनस लेना पड़ेगा, इसलिए माइनस साइन यहाँ आया है। तो दो बल हैं, एक ये स्प्रिंग बल उसके कारण कार्य माइनस हाफ के एक्स एम स्क्वायर, और ये है घर्षण बल इसके कारण कार्य, ये बल और कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन, तो ये पूरा बल और विस्थापन एक्स एम, तो ये पूरा बल और विस्थापन एक्स एम, और चूंकि विस्थापन इधर को है तो माइनस साइन लगा। तो ये कुल जितने टोटल बल हैं, दो बल हैं, एक स्प्रिंग का बल है, एक घर्षण बल है, दोनों के वजह से किया गया कार्य इतना होगा। आप देखिए डेल्टा के और डब्ल्यू को समीकृत करने पर हम प्राप्त करते हैं। अब ये माइ इसको जब ये जीरो, ये delta K equal to minus half M V square है और डब्ल्यू बराबर minus half K X M square minus mu M G X M है, तो अब इसको इसके बराबर करेंगे क्योंकि जो गतिज ऊर्जा में परिवर्तन है यही कार्य के बराबर होगा। तो जब इसको इसके बराबर करेंगे तो ये बराबर ये रखेंगे तो इसमें भी माइनस है तो यहाँ माइनस रहेगा, इनमें दोनों में भी माइनस रहेगा, तो माइनस माइनस कटेगा तो सब प्लस हो जाएगा। तो half M V square equal to half K X M square plus mu M G X M, ये हो जाएगा। आप देखिए यहाँ पर, यहाँ पर म्यू एम जी, तो म्यू हमको क्वेश्चन में दिया है जीरो पॉइंट फाइव घर्षण नियतांक जो था, एम द्रव्यमान एक हज़ार किलोग्राम है तो दस की घात तीन, और गुरुत्वीय त्वरण पृथ्वी का जी की वैल्यू दस, तो ये सॉल्व करने पे आ गया पाँच गुणे दस घात तीन न्यूटन। यहाँ पर जी का मान दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर लिया गया। उपरोक्त समीकरण को व्यवस्थित करने पर हमें अज्ञात एक्सएम के लिए निम्न द्विघातीय समीकरण प्राप्त होता है। तो द्विघातीय समीकरण मतलब अंग्रेजी में क्वाड्रेटिक इक्वेशन इसको बोलेंगे।
तो ये हमको प्राप्त हो जाता है एक्स एम इक्वल टू ये K X M square equal to ये ये कट जाएगा और इसमें दो का गुणा हो जाएगा। तो K X M square plus two mu M G X M minus M V square बराबर ज़ीरो। तो एक्स एम हो जाएगा minus mu M G plus bracket में ये हो जाएगा mu square M square G square plus M K V square, ये पूरे का पावर हाफ़ हो जाएगा अपान के हो जाएगा। ये इतना वैल्यू आ जाएगी। अब देखिए कह रहा है कि यहाँ हमने एक्स एम धनात्मक होने के कारण इसका धनात्मक वर्गमूल ले लिया है। यहाँ पर जो एक्स एम है ये एक्स एम, ये देखिए इधर को विस्थापन हो रहा है, ये घर्षण बल इधर को लग रहा है और विस्थापन को इधर धनात्मक लेना है। तो अगर यहाँ पर एक्स एम होगा तो ये धनात्मक होगा क्योंकि स्प्रिंग का विरोधी बल मतलब स्प्रिंग इसको बाहर की ओर ढकेल रही है, तो ये प्लस के एक्स इधर है, तो ये एक्स अगर इधर होगा धनात्मक, तो यहाँ पर देखिए ये एक्स एम धनात्मक है, यहाँ पर पूरा धनात्मक ही है क्योंकि कट गया है। तो वही कह रहा है कि एक्स एम धनात्मक होने पर हमने यहाँ पर धनात्मक वर्गमूल ले लिया है। अब आंकिक मानों को समीकरण में विस्थापित करने पर हम प्राप्त करते हैं। अब जो जो वैल्यू दी है सब रख देंगे। अगर इसमें जी दिया है, एम दिया है, म्यू दिया है, वेग दे दिया है कार का, स्प्रिंग का नियतांक दे दिया है, तो ये प्राप्त हो जाता है एक्स एम बराबर 1.35 मीटर। ये सब वैल्यू हम क्वेश्चन से उठा के यहाँ रख देंगे, जो आशा अनुसार उदाहरण 6.8 में प्राप्त परिणाम से कम है। अब 6.8 में क्वेश्चन में जो आया था वो वैल्यू थी एक्स एम बराबर दो मीटर। अब यहाँ पर आ रहा है एक दशमलव तीन पाँच, मतलब उससे कम आ रहा है। तो ज़ाहिर सी बात है कि कम आ रहा है। तो अब ये कह रहा है कि यदि मान लें कि पिंड पर लगने वाले दोनों बलों में एक संरक्षी बल एफ सी और दूसरा संरक्षी बल एफ एन सी है, तो यांत्रिक ऊर्जा संरक्षण के सूत्र में किंचित परिवर्तन करना पड़ेगा। तो अभी तक जो हम निकालते थे वो संरक्षी बल ही केवल थे, अब यहाँ पर एक घर्षण बल जो है वो असंरक्षी बल आ गया, नॉन कंजर्वेटिव। तो ज़ाहिर सी बात है कि अब ये कह रहा है कि तब हम वैल्यू कम आई है एक्स एम की, इसका मतलब वो ऊर्जा था उसको कौन खा गया, घर्षण बल। तो कह रहा है अब हमको उसी कंजर्वेटिव फार्मूले में, एनर्जी कंजर्वेशन वाले फार्मूले में थोड़ा परिवर्तन करना पड़ेगा। तो कार्य ऊर्जा प्रमेय में अब क्या करना पड़ेगा, F C plus F N C delta X equal to delta K.
तो कहने का मतलब ये है कि एक कंजर्वेटिव फोर्स है एफ सी और ये नॉन कंजर्वेटिव। सी का मतलब कंजर्वेटिव, एन सी का मतलब नॉन कंजर्वेटिव मतलब असंरक्षी। तो अगर दोनों बल हों तो इसको हम इस तरह लिखेंगे, कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन, तो दोनों बलों का योग गुणे विस्थापन डेल्टा एक्स बराबर गतिज ऊर्जा में परिवर्तन। परंतु F C delta X equal to minus delta V. अब देखिए जो कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन, तो ये जो बल गुणे विस्थापन होगा संरक्षी बल के द्वारा, वो गतिज ऊर्जा जो है वो स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन के निगेटिव के बराबर होगा। क्यों निगेटिव के बराबर होगा? इसलिए होगा क्योंकि जो गतिज ऊर्जा है, तो जहाँ पर गतिज ऊर्जा अधिकतम होगी वहाँ स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम होगी। यानी गतिज ऊर्जा को जो लिखेंगे हम अधिकतम गतिज ऊर्जा, तो स्थितिज ऊर्जा न्यूनतम, तो जो गतिज ऊर्जा लिखेंगे उसके उल्टा स्थितिज ऊर्जा लिखेंगे, इसलिए यहाँ पर माइनस साइन लगाया गया। अब डेल्टा बाहर हो गया तो डेल्टा गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा बराबर F N C delta X, यानी असंरक्षी बल नॉन कंजर्वेटिव बल गुणे विस्थापन। तो असंरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य बराबर संरक्षी बल द्वारा मतलब गतिज ऊर्जा में परिवर्तन प्लस स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन। तो कहने का मतलब ये है कि असंरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य बराबर गतिज ऊर्जा में परिवर्तन प्लस स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन। तो ये हो गया delta E equal to F N C delta X. यहाँ पर डेल्टा ई जो है मैकेनिकल एनर्जी है, मैकेनिकल एनर्जी यांत्रिक ऊर्जा यानी गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा के योग में जो परिवर्तन होता है वो, तो डेल्टा ई बराबर हो गया F N C delta X. यहाँ ई कुल यांत्रिक ऊर्जा है, समस्त पथ पर यह निम्न रूप से ले ली जाती है। तो कैसे लेते हैं, E F minus E I बराबर डब्ल्यू एन सी, यानी अंतिम यांत्रिक ऊर्जा माइनस प्रारंभिक यांत्रिक ऊर्जा, जिसको डेल्टा ई लिखा है, तो ये हो जाएगा डब्ल्यू एन सी यानी असंरक्षी बल द्वारा किया गया कार्य। तो जहाँ डब्ल्यू एन सी असंरक्षी बल द्वारा किसी पथ पर किया गया कुल कार्य है। अब देखिए कह रहा है कि ध्यान दीजिए कि डब्ल्यू एन सी आई से एफ तक एक विशेष पथ पर निर्भर करता है, जैसा कि संरक्षी बल में नहीं है। तो ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि जब हम असंरक्षी बल की बात करेंगे तो किस पथ से हम जा रहे हैं उसको ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि असंरक्षी बल यानी नॉन कंजर्वेटिव जो बल है वो कार्य है असंरक्षी बल द्वारा वो पथ पे डिपेंड करेगा, पाथ डिपेंडेंट है। और कंजर्वेटिव जो वर्क था, कंजर्वेटिव फोर्स द्वारा जो कार्य होता था वो पथ पे डिपेंडेंट नहीं था, यानी पाथ इंडिपेंडेंट था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान देना। अब आगे हमारा आ जाता है ऊर्जा के विभिन्न रूप, ऊर्जा संरक्षण का नियम। तो इसको ध्यान देते हैं। तो कह रहा है पिछले अनुभाग में हमने यांत्रिक ऊर्जा की विवेचना की और यह पाया कि इसे दो विभिन्न श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है। पहली गति पर आधारित है, अर्थात गतिज ऊर्जा, और दूसरी संरूपण अथवा स्थिति पर आधारित है, यानी स्थितिज ऊर्जा। तो ऊर्जा बहुत से रूपों में प्राप्त होती है, जिनको एक रूप से दूसरे रूप में कई विधियों द्वारा रूपांतरित किया जाता है। हमें पता है कि ऊर्जा को एक रूप से दूसरे रूप में बदल सकते हैं, परिवर्तित किया जाता है, जो प्रायः हमें भी कभी-कभी स्पष्ट नहीं होते। कभी-कभी तो हम सोच भी नहीं पाते कि ये ऊर्जा इन किन किन रूपों में बदल गई। तो यही एनर्जी कंजर्वेशन लॉ के आधार पर एनर्जी के कितने विभिन्न रूप हैं, ऊर्जा के कितने विभिन्न रूप हैं, इनके बारे में अब हम लोग आगे स्टडी करेंगे, जिसमें पहला है ऊष्मा। तो इन सब की स्टडी हम लोग अगले लेक्चर में करेंगे। आज बस यहीं तक।